वेलकम तो सर्दाना कार्ड डेकोर आज हम बात करेंगे करेटा के बेस मोडल की जिसको हमने मोडिफाई किया है बेस से टोप कनवर्ट किया है यह आप देख सकते हो यह अब हमने इस पर एसेक्स का लोगो भी लगा दिया है यह बिल्कुल बेस गाड़ी थी अड़ी के अंदर हमने प्लै führt company के अलोगए और मिषलिल कंपए के टायर डाले हैं देख सकते हो और अलोगे कें अंदर हमने में कलर भी किया यह आप देख सकते हो जिसके साथ बहूत इस अज़कि आ है गाड़ी कि यह प्लैटी कंपनी कि और और उल्हों है और साथ में मिसलिल के हम वने सम्लिट अंदर टैर डाले देख सकते हो कि हमने से गाडे Sudden Li का अंदर फ्रेंच ग्रील इंस्टॉल किया जो तयों वोडल के अंदर फ्रेंट ग्रील लगकर आती है वाली स्कें अनदर वे जैनेन के प्रोपर उरिजिनल ऊप्ट पॉग लाइट किया हैं ने हमने हैं यदा उसको आपको दिखाता हूँ जिसके साथ रोशचनी हमें कितना जबर्दस्त लुक देखने जाएगा यह आप देख सकते हूं इसके अंदर हमने white led iskип लाइट में और हैड लाइट में भी है आप मैं देखाता हूं आपको भी कैसी है इस का्ठब सकते ह् consigo बड़ करें हैं पर देख सकते हैं निदेंगेटर लगे हुए आते हैं हमने इस गाड़ी के अंदर साइड वेंट लगाए यह देख सकते हो जिसके साथ एक बहुत अच्छी लूख आपको देखने को मिलेगी यहां से हमने इंडिकेटर को हटा कर यह वेंट इंस्टोल किया है इसके बाद बात करता हूं मैं कुछ इसके बात करता हूं मैं इसके बारे में हमने इसके उपर इस गाड़ी के अंदर रूफ रेल लगाई है जो बिल्कुल प्रोपर फीटिंगे साथ हैं देख सकते हैं कोई भी आपको गैप नजर नहीं आएगा जिसके साथ गाड़ी की एक बहुत अच्छी लुक आती है और इस के अधर हमने सारक फिनंटीना लगा है अगर आप चाते हैं तो इसमें हम आपको ओरिजिनल सारक फिनंटीना भी देढ़ सकते हैं और ये बिखिंग डाइन खाढ़ी गुए आगा कर रही है कंडियाद सबस्क्राइब इस ल्लावर है ने देख सकते हो आप गारी कितनी अच्छी लूंक आ रही है अगर आप भी अपनी गाडी को बैस हे टों बनाना चाहते हैं तो सर्दाना कार डैकोर हिसार पहुंचे और अपनी गाड़ी को बेस से टोब मोडल करवाई इंस्टोल किया है टोब मोडल में जो ऑटोमेटिक मिरर आते हैं वो इंस्टोल किया है यह ओरिजिनल हुंडे कंपनी के हैं और यह प्रोपर वरक करेंगे मैं आभी आपको आपको इंडिक जैसे हम इंडिकेटर देते हैं तो इसके साथ इंडिकेटर भी वरक करेंगे यह देख सकते हैं आप इंडिकेटर भी वरक करेंगे प्रोपर पर यह और यह भी हमने प्रोपर हुंडे कंपनी के लगाए है इस गाड़ी के अंदर हमने साइड मिरर क्रूज कंट्रोल फोग लाइट कि फ्रंट ग्रिल गोगल स्टेंड काफी आइटम हमने होंडे कंपनी की ओरिजनल आइटम लगाई है और अब हम बात करेंगे अंदर के इंटीर के बारे में सबसे पहले अगर हम देखें तो इसमें आपको फूट्स्ट्राप नजर आएंगी एलेडी वाली हमने इसके अंदर इंस्टोल की है और बात करता हूँ मैं शीट कवर के बारे में यह देख सकते हो आप शीट कवर लगाए हैं हमने इस गाड़ी के अंदर इसको हम रेड लाइन बोल रहे हैं यह रेड लाइन शीट कवर है और इसके अंदर हमने मैट जो मैट चीज़ इंस्टोल किया है वो आपको अभी दिखाऊंगा मैं आप पहले सीट कर देखो फुल वकट शीट कवर है इसकी फीटिंग बिल्कुल एक जैसे बिल्कुल ओ-म फीटिंग है यह देख सकते हो आप कहीं से भी आपको यह नहीं लगेगा कि यह सीट कवर आपने लगवा और भी आइड़ी इंस्टोल की है वर मोडल में जैसे वाइट एली आती है हमने इस गाड़ी के अंदर भी वाइट एलीड इंस्टोल गया जो बाता होता है अ को हमने निकाल के इसके अंदर वाइट एलिडी इंस्टोल की है यह देख सकते हो आप और अब बात करता हूँ मैं इसमें है कि सोनी का हमने स्टेडियो लगा है स्टेडियो लगाए है हमने इस गाड़ी के अंदर यह देख सकते इसका प्रोपर फ्रेम है है हमारे पास references के components फिकर इस्टोल किया और अब बात करता हूं में steering control और cruise control के बारे में और इस गाड़ी के अंदर हमने यह देख सकते आप original steering control और cruise control भी इन्स टोल किया है मैं बात करूंगा side साइड मिरो के बारे में जो हमने इसके अंदर इंस्टाल किये उसके जो है जो डॉर पैंले हमने चेंज कारेट पैनल के अंदिर हमने फिटिंग कि यहां जो फिटिंग बिल्कूल ओंप्लम फिटिंगा एए गर देख सकते हो आप क्या यह देखना अभी भी आपको बटन दबा के दिखाएंगे और यह मिरर भी ओन होएंगे ओफ ओने देख सकते लाप और मैं आपको दिखांगा इस गाड़ी के जो हमने side mirror install किया है करते हो तो यह अपने आपी फोल्ड होएंगे और साथ में अगर आप ओन करते हो तो देख सकते हो आप mirror अपने आपी यह देख सकते हो आप इस गाड़ी के अंदर हमने original Hyundai company की parcel tray इंस्टोल किया है और जो भी आप गाड़ी के उंदर का स्मान होता है गाड़ी का हम गाड़ी के ऊंदर को ही वाप्त देदेते हैं यह देख सकते हो जो पहले वाली творch rights वो इन्होंने अपनी डिगी के अंदर र राखी होई है वो सभी चीजें गाड़ी केंदर है और इस के अंदर हमने एक चीज और पताना चाहूंगा मैं इस गाड़ी के अंदर हमने इस इस गाड़ी के अंदर हमने पावर विंडो रिले लगाई है अभी आपको हमारे आलम उस्ताद दिखाएंगे वो कैसे वरक करती है जैसे यह सिसा देख सकते हो आप अभी यह सिसा उपन है मान लेजिए दे अब यह हो गया देखो अब पिछे वाला हो रहा है उस साइड़ का और अब यह हो गया देखो यह रिले का बहुत ही अच्छा फीचर है आप भी अपनी काड़ी के अंदर इंस्ट्रोल करवा सकते हो आइसी ज़र्दस मोडिफिकेशन के लिए पहुंचे सर्दाना का डैकोर हिसार आपको मुवाइल नंबर मैं मेंशन कर देता हूं 989621800 और सेगिंड नंबर है जो हो है 9991100444 और हमारा यूटूब पे चैनल है सर्दाना का डैकोर हिसार के नाम से आप उसको भी लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें थैंक्यू